News World India, मैं हूं आपके साथ तिलक चावला। आज बात हो रही है लगातार उन बागियों की जो रण में ताल ठोक रहे हैं, अपनी पार्टी को छोड़कर दूसरे दल से या फिर निर्दलीय चुनावी रण में अब अपना दम दिखा रहे हैं। सीधा रुख करेंगे, इस वक्त हमारे साथ नारायण पाल जुड़ चुके हैं जो कि सितारगंज से पूर्व विधायक हैं। कांग्रेस से इन्हें उम्मीद थी कि पार्टी इन्हें मौका जरूर देगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। पार्टी ने किसी और चेहरे पर दाव खेला तो नारायण पाल ने भी अब ताल ठोक दी है अकेले दम पर चुनाव लड़ने की। भले ही वो बीएसपी के सिंबल से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन नारायण पाल सितारगंज के एक कद्दावर नेताओं के रूप में देखे गए। जब विजय बहुगुणा की सरकार बनी तब उस वक्त नारायण पाल ने ही खुलकर विजय बहुगुणा का समर्थन किया, विधायक बनाया सितारगंज से। लेकिन आज उन्हें उम्मीद थी कि वो सितारगंज से जीत हासिल कर सकते हैं, लेकिन पार्टी ने उन्हें मौका नहीं दिया। नारायण पाल इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नारायण पाल जी, बहुत बहुत स्वागत है News World India में आपका। कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी बदल दिया, नारायण पाल इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। नारायण पाल जी, अब मेरा आवाज आ रही है आपको?
जी जी जी।
नारायण पाल जी, कैसे हैं आप?
मैं बढ़िया।
नारायण पाल जी, चेहरे पर मुस्कान है आपके और ये हमेशा मुस्कान आपकी पहचान रही है, लेकिन पार्टी ने तो आपको दगा दे दिया,
दगाबाज है। <chuckles>
दगाबाज है।
दगाबाज है, दगाबाज है ये नेता।
अच्छा, आप अच्छा सितारगंज
इन्होंने इन्होंने टिकट बेच दिया, बेच।
बेच दिया। अच्छा, इस
और मजे की बात यह है, किसी कांग्रेस के कार्यकर्ता को नहीं बेचा। हम्म।
किसको दिया नारायण पाल जी? फिर तो ये टिकट खरीद फरोख्त की बात आ गई है तो सामने।
नहीं नहीं, किसी और ने चाहा कि नारायण पाल जी न लड़े।
अच्छा, एक बात बताइए नारायण पाल जी, अब तो आप बीएसपी के सिंबल से लड़ रहे हैं, तो तैयारी तो आपकी पहले से थी, चाहे कांग्रेस टिकट दे या ना दे, तैयारी तो आप कर ही रहे थे।
जी जी। मैं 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 जो हूँ, ऐसी घूमता हूँ, सुबह से शाम तक ऐसी घूमता हूँ। मुझे बहुत ज्यादा मीटिंग ऑर्गेनाइज करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मुझे इसलिए नहीं है कि मैं 10 साल से यही तो कर रहा हूँ।
जी। अच्छा नारायण पाल जी, जब मैं भी सितारगंज आया था तो मैंने वहां पे एक नारा देखा, जहां जिसने बुलाया नारायण पाल आया,
जी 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 जी। और देखो जी जी
जहां जिसने बुलाया नारायण पाल आया। तो नारायण पाल तो पहले से जी
जी, आपको याद होगा, आप मुझे अचानक भी मिले थे, तो मैं अपनी माता के नाम से मेडिकल कैंप करा रहा था जिसमें कई सौ लोग थे, आपको याद होगा।
जी बिल्कुल।
हाँ, तो मुझे पता थोड़ी था आप आने वाले हैं।
तो खूब मेडिकल कैंप करा मैंने अभी 2 महीने में।
कैंप।
जी।
अच्छा नारायण पाल जी, एक बात बताइए, सितारगंज में आपने इतनी मेहनत की, इतना सब कुछ आप लगातार पार्टी के लिए कर रहे थे, और आपने तो खुद ही सीट छोड़ दी थी ना विजय बहुगुणा को जितवाने के लिए। आपने प्रतिज्ञा ली, विजय बहुगुणा तक को जितवाया चुनाव, पार्टी ने आपके साथ ऐसा क्यों किया?
विजय बहुगुणा जी के लिए प्रतिज्ञा ली थी और श्री हरीश रावत जी के लिए प्रतिज्ञा आपके सामने ली थी।
जी,
अब ये भगवान ही, बस भगवान ही न्याय करेंगे।
लेकिन आपके साथ ऐसा क्यों हुआ नारायण पाल जी, क्या लगता है आपको?
मैं अब यही है भाई, नहीं चाहते होंगे, असल में मजबूत आदमी है हम, भगवान की कृपा से हर तरीके से, तो नहीं चाहते होंगे।
हम्म
एक हमारे प्रदेश के एक नेता हैं, उनका श्री विजय बहुगुणा जी से काफी अच्छा तालमेल था। उन्होंने पूरी कोशिश लगाई स्क्रीन कमेटी में, इसमें उसमें, कि नारायण पाल जी को नहीं मिले हैं।
हम्म
वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं कांग्रेस के।
हम्म अच्छा, आप नाम क्यों नहीं ले रहे उनका?
नाम क्या लेना किसी का,
मैं नाम लूं?
नहीं क्या करना। अब कांग्रेस से तो हमें भाई प्रेम प्यार प्रीतम हमारा सभी कुछ है ना, सभी कुछ था।
नहीं, आप बहुत कुछ बोल भी गए, मैं समझ भी गया। इतना प्रीतम, इतना प्यार था तो फिर उन्होंने इतना प्रीतम प्यार क्यों नहीं दिखाया?
नहीं, अब भाई ऐसा है ना कि कुछ लोग सत्ता प्राप्त करने के लिए सब कुछ कर लेते हैं।
तो आप तो जिताऊ कैंडिडेट थे ना कांग्रेस के वहां से, ये तो तय था कि अगर नारायण पाल चुनाव लड़ेंगे तो फिर लड़ाई दिलचस्प होगी, तो फिर उन्होंने
तो जब ही तो भयभीत थे लोग। अरे संबंध संबंध भी निभा लिए लोगों ने, संबंध निभा लिए।
आपके साथ तो बहुत दगाबाजी हो गई नारायण पाल जी, पहले भी आपके साथ वादा खिलाफी हुई, अब भी वादा खिलाफी हो गई।
आप जानते हैं कि आप जब दिल्ली में जब मैंने बीएसपी छोड़ी थी, छोड़ी नहीं थी, जब मुझे बीएसपी से हटा दिया था तो मैंने कांग्रेस ज्वाइन की थी, तो मैं आप ही के पास आया था।
हम्म हम्म हम्म
आप किसी और चैनल में काम करते थे,
जी जी,
याद है आपको?
बिल्कुल याद है।
तो मेरा वो 9 साल पहले की घटना है वो।
हाँ, मुलाकात हुई, क्या बात हुई, ये दुनिया वाले पूछेंगे, ये बात किसी से ना कहना।
और ये बात किसी से ना कहना। <laughs>
अच्छा चलिए, अब कहना पड़ रहा है।
अब कहना पड़ेगा।
लेकिन नारायण पाल जी, अब जनता भी तो पूछेगी ना, वैसे तो जो जनता है सब जानती भी है, लेकिन फिर भी नारायण पाल जी आपसे जनता पूछेगी कि आपने बतौर विधायक रहते हुए सितारगंज के लिए क्या किया और सौरभ बहुगुणा ने क्या किया, आकलन तो होगी ना फिर, तो क्या कहेंगे आप?
जी। आकलन, अब क्या आकलन, अब तो ऐसा है ना कि नेहरू जी ने कुछ भी नहीं किया, मोदी ने बहुत कुछ किया। ये भारतीय जनता पार्टी की एक पार्टी चल गई है, भेज दिए सारे एसेट्स भारतीय जनता पार्टी ने भेज दिए कि नेहरू जी ने कुछ नहीं किया।
हम्म हम्म हम्म
अब यूपी में जो है मायावती के समय में आपने देखा होगा कितना काम वाम हुआ था। जब हम 7 विधायक थे, 8 विधायक थे, यहाँ खूब काम करते थे।
हम्म
तो हमारा तो जीवन संघर्षों का भी रहा है और विकास का भी रहा है।
हम्म
और जो आदमी जो विकास की परिभाषा ही नहीं जानता वो क्या करेगा। और जो लोग बड़े लोग हैं भाई, बड़े लोग हैं, इनके बच्चों को क्या पता संघर्ष क्या होता है।
हम्म।
भाजपा ने ठगने का
संघर्ष तो हमें हमें मालूम है कि संघर्ष क्या है, क्योंकि संघर्षों से आए थे हम।
ठगने का काम, ठगने का।
नारायण पाल जी, आप संघर्षों से आए, लेकिन वो कहते हैं कि मैं तो पूर्व मुख्यमंत्री का बेटा हूं, तो फिर आपको नहीं लगता कि लड़ाई एक तरफा हो सकती है?
कैसे?
वो कह रहे हैं कि मैं पूर्व मुख्यमंत्री का बेटा हूं, मैंने सितारगंज में बहुत काम किया है।
पूर्व मुख्यमंत्री जिसके बाप ने काम नहीं किया, बेटा दावा कर रहा है मैंने बहुत काम किए। <laughs>
तो वो तो कह रहे हैं सितारगंज को।
हाँ, केदारनाथ की क्या स्थिति हो गई थी जब वहां आपदा आई थी। और ये जो, हाँ,
किरण मंडल जी के साथ भी तो धोखा हुआ कि नहीं?
अब लखनऊ में नहीं देख रहे हो आप कि बेटे को टिकट दो, इंदिरा जी के साथ साथ, इंदिरा जी के साथ, और उसके बाद सबके साथ, सबके साथ, सबके साथ, राहुल जी के साथ, सोनिया जी के साथ, और इनके साथ और उनके साथ, बस सब यही रहा।
हम्म हम्म हम्म। नारायण पाल जी, इस वक्त ना सितारगंज की जनता आपको लाइव देख रही है। एक आपके शुभचिंतक ने एक मैसेज भेजा है लाइव में, उन्होंने कहा कि नारायण पाल जी से पूछिए कि सितारगंज में उन्होंने 5 काम कौन से ऐसे किए जिससे हम उनको वोट दें।
हाँ। क्या?
मैसेज आया अभी।
अच्छा, ऐसा ये रिमोट रिमोट एरिया है ये, और इतने रिमोट एरिया है ये।
जी।
और जब सिडकुल सिडकुल मैं विधायक था, और माननीय मुख्यमंत्री जी जो है तिवारी जी, वो मुख्यमंत्री थे।
हम्म
तो सिडकुल का एस्टेब्लिशमेंट जब ही हुआ, उद्घाटन के समय मैंने अध्यक्षता की थी।
हम्म
तो सिडकुल का छोटा मोटा काम था, पैर पकड़ लिए थे तिवारी जी के, माननीय तिवारी जी के।
हम्म।
और,
हाँ, आपने बताया था
वर्तमान में कोरोना
और
कि कादर खान वाली फिल्म देख कर गए थे आप, कि आपने पैर पकड़ लिया।
हाँ हाँ, पैर पकड़ लिए, पैर छोड़े ही नहीं। तो ऐसा है ना, अभी तो, अभी हाँ, कादर खान की पिक्चर देखने गया था वो।
वो कादर खान वाली।
वर्तमान में कोरोना काल में
हाँ
और कोरोना के समय में हमने क्या किया, अब लोग सबसे बड़ा वो मानते हैं कि रोडवेज बनाया।
हाँ।
रोडवेज मैंने स्टेब्लिश किया था वहां।
हम्म
और आप यूट्यूब में देखेंगे, मैंने कहा था कि अंबेडकर जो प्रतिष्ठान में यहाँ यहाँ वो बनना था रोडवेज, मैंने कहा इसे वहां लेके जाओ नगर पालिका के पास।
हम्म।
हमने किया था, लेकिन उसमें पैसे खा गए लोग।
सिरसा रोड हमारी डिमांड।
और एक बात बताऊं, ये हाँ,
अच्छा, वही मैसेज। जी। जी बोलिए नारायण पाल जी।
अभी ये जो वो है जेल कैंप का पुल है ना, वो कितने का बना है, कितने का भुगतान हुआ, क्या हुआ, जरा उस पर जांच होगी अभी।
हम्म
आप देखते जाओ, उस पर जांच होगी और इस पे भी जांच होगी।
हम्म
ये जो सिरसा सड़क है जो माननीय तिवारी जी ने सैंक्शन की थी और मैं उस समय विधायक था।
हम्म। आपने विधायक रहते हुए इतना काम किया, इतना सब कुछ किया सितारगंज में, आप फिर भी नाम नहीं ले रहे उनका जिन्होंने आपके साथ धोखा और दगेबाजी की।
और
आपने उस वक्त भी कहा था, आपसे कुछ महीने पहले की बात है, आपने कहा कि हरीश रावत को मुख्यमंत्री बनाने की प्रतिज्ञा लेता हूं मैं, और आज उन्होंने ही आपको धोखेबाज मतलब धोखा दे दिया, तो आप नाम भी नहीं ले रहे उनका।
क्या नाम लेना उनका, इसका क्या नाम लेना है उनका, क्या नाम लेना है।
जनता सब जानती,
मैंने तो जिस दिन से टिकट उकट काटा उस दिन से उन्हें याद भी नहीं किया।
जनता सब जानती।
और मेरे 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 लोग, मेरे संपर्क के लोग, हमारे बच्चे, हमारे बेटे बच्चे, हमारी पत्नी, हमारे भाई भतीजे, हमारे सब परिवार के लोग, हमारे इष्ट मित्र, सितारगंज की जनता तड़फ गई, तड़फ।
आपका संपर्क नहीं हुआ। अभी मैसेज आया है, एक और मैसेज आया लाइव में, नारायण पाल जी, आप ही के कोई लगता है शुभचिंतक हैं, वो कह रहे हैं कि नारायण पाल जी नामांकन वापस ले लेंगे, आप लिख के ले लीजिए, ऐसा है क्या?
उनको शुभकामनाएं, उनको शुभकामनाएं।
इसे ज्यादा पता होगा। हाँ, ये इन्हें ज्यादा पता होगा जो लिख के भेज रहा है।
ये बोगड़ा कैंप से तो नहीं है ये?
अब मुझे पता नहीं किस कैंप से हैं, लेकिन इसे ज्यादा ही ज्योतिष होगा ये, मेरे ख्याल से पंडित तो नहीं है आदमी।
<laughs> अच्छा, तो यानी कुल मिला के आप नामांकन वापस नहीं लेंगे।
<laughs>
आप, मैं नाम ले लेता हूं, आप नाम लेने से हिचकिचा रहे हैं। प्रीतम सिंह ऐसा क्यों करेंगे कि आपको टिकट ना मिले?
कहीं ना कहीं वो नहीं चाहते कि बने।
अरे भैया सर, अब तो समय भी निकल गया इस बात का।
नहीं, मैं वही नारायण पाल जी जानना चाह रहा हूं ना आपसे कि आपके साथ देखिए 2012 में एक वादा किया, वो वादा टूटा।
बहुत
आपके साथ 2017 में वादा किया, वो वादा टूटा। 2022 में वादा किया, वो वादा टूटा आपके साथ। तो वादा खिलाफी तो आपके साथ हुई, आप नाम लेने से हिचकिचा रहे हैं। मैं सीधा नाम ले रहा हूं, प्रीतम सिंह ऐसा क्यों चाहेंगे कि आपको टिकट ना मिले?
भाई आजकल ये होता है कि दूसरे दलों के लोगों से भी लोग है, जग जाहिर है, वो तो जग
कहने का मतलब
क्या वो विजय
जाहिर है।
वो नहीं चाहते कि कोई।
बोगड़ा जी की वजह से आपका टिकट काटा गया कि बोगड़ा जी नहीं चाहते थे कि आप चुनाव लड़ें उनके बेटे के सामने?
अरे ये अब मैं कह नहीं रहा हूँ, ये तो दस्तावेज दिखा दूंगा मैं।
किस बात के?
इन्हीं की पार्टी के।
इनका कन्वर्सेशन दिखा दूंगा मैं,
दस्तावेज कैसे? कॉल डिटेल्स कह रहे हैं
दिखा दूंगा, लेकिन मैं इस पचड़े में पढ़ना नहीं चाहता, दिखा दूंगा लेकिन मैं इस पचड़े में, और मैंने देवेंद्र यादव जी से, हरीश रावत जी से दोनों को दिखाया भी था मैंने, ये लो, ये नाम लो, ये लो, इस समय ये लो, सब कुछ किया था।
आप? फिर हरीश रावत जी ने क्या कहा?
हरीश रावत जी ने कुछ नहीं किया, टिकट काट दिया। <laughs>
तो हरीश रावत जी ने आपसे कहा नहीं कि ये गड़बड़ झाला लग रहा है और आप ही के खिलाफ ही माहौल बनाया जा रहा है, और हरीश रावत जी ने आपका टिकट काट दिया?
मुझे बहुत लोग कहते थे कि हरीश रावत जी के चक्कर में जो आप पड़े हो, एक दिन देखना। तो मेरे लिए तो श्री विजय बहुगुणा और श्री हरीश रावत दोनों हमारे ऐसे बड़े हैं वो कि मुझे दुश्मन की जरूरत ही नहीं पड़ी। सही में। तो हमारे अपने लोग थे, दोनों ने अपने पार्टी अपने अपने समय पे काफी चमत्कार दिखाए मुझे।
यानी
भगवान इनका भला।
पहले बहुगुणा जी ने खेल खेला आपके साथ, फिर हरीश रावत जी ने।
हाँ, उसका हमसे, हमने पार्टी संगठन तैयार किया था कांग्रेस का, हजारों लोग रोए हैं यहाँ, हजारों लोग। ऐसा थोड़ी होता है। ऐसा तो
आपको भी अफसोस तो होगा नारायण पाल जी, इतनी मेहनत की आपने।
अफसोस करके क्या जब लोगों की संवेदनाएं खत्म हो जाएं तो एक समय तक ही तो असंतोष या एक वो रहता है अफसोस। तो ऐसा थोड़ी है कि मैं अफसोस में ही रहूंगा बस। अब नया रास्ता चुन लिया मैंने। पहले निर्दोष।
सितारगंज में जब मैं आया नारायण पाल जी, तब जनता ने ये कहा कि ना इधर ना उधर, सीधा बात करेंगे नारायण की, नारायण नारायण। लेकिन इतना मेहनत करने
अच्छा ये नारायण नारायण करेंगे तो ठीक ही रहेगा। नारायण नारायण।
<laughs> अच्छा नारायण पाल जी, ये आप कॉल डिटेल्स दिखाई, सीडीआर दिखाई हरीश,
हाँ जी। नहीं, मुझे दिखाने की जरूरत नहीं।
नहीं, हरीश रावत को आपने दिखाई तो हरीश रावत जी ने क्या कहा? <coughs>
कुछ नहीं कहा, देवेंद्र यादव जी से ही पूछ लेना, मैंने उन्हें भी दिखाई थी।
तो क्या प्रीतम सिंह और विजय बहुगुणा जी के बीच की बातचीत थी?
अब मैं क्या कहूँ, मैं अपना काम से लगा हुआ हूँ। अब मैं कुछ नहीं कहता हूँ इनसे।
अच्छा नारायण पाल जी, चुनौती बड़ी आपके सामने, आप पुराने घर में वापस लौटे हैं, लेकिन आपने उस वक्त कहा था कि मैं पहले नर्क का राजा था, अब स्वर्ग का दरबारी हूं।
जी।
आप तो फिर वापस नर्क लौट गए।
राजा तो राजा ही है ना। अब हम देखो, हम बहन जी ने हमसे कहा कि नारायण बता देना किसे लड़ाना है चुनाव और वहां मजबूत करना तुम। तो जहां हमारे टिकट के लाले पड़ गए और बहन जी हमें सम्मान दे रहे हैं कि आप बता देना जो। अरे मैं तो आ जाता 3 महीने पहले तो खेल कर देता खेल।
जी।
3 महीने पहले आपको किसने रोका था?
इनके झूठे उसमें आश्वासनों में आ गया था मैं, बहुत बर्बाद कर दिया है मुझे इन्होंने। मैं तो कुछ कह नहीं रहा हूँ।
तो आपने प्रीतम सिंह को फोन करके बोला नहीं कि आपने गलत किया मेरे साथ?
मैं क्या बोलना, उस रास्ते पे ही नहीं जाना है, बोलना क्या है। एक हम एक संघर्षशील कार्यकर्ता, हमारे अलावा एक कार्यकर्ता हमारी नजरों में एक और है, वो है लालकुआ से चुनाव लड़ रही थी संध्या डालाकोटी।
हम्म हम्म जी।
तीसरे दिन संध्या डालाकोटी जैसा कार्यकर्ता पैदा नहीं होगा। हाँ, उसका भी टिकट काट दिया।
हम्म। अच्छा, वो संध्या तो बहुत भावुक हुई थी, मैंने देखा था वो, उनका भी टिकट काट दिया।
हाँ, पैदा नहीं होगा जल्दी।
उनका टिकट भी तो हरीश रावत जी ने काटा फिर।
हाँ बस ठीक।
संध्या को सपोर्ट करेंगे आप? आपका प्रभाव मैंने देखा है, सिर्फ सितारगंज तक नहीं है, आपकी पहुंच तो हल्द्वानी से भी आगे तक है, तो संध्या का सपोर्ट करेंगे क्या नारायण पाल?
मैं अभी तो यहीं लगा हूँ। संध्या हमारे परिवार की, हमारे घर की है, हमारी बहन बेटी जैसी है वो।
हम्म हम्म
हम उसके लिए कुछ भी करेंगे। अब समझेंगे ना बात को, मैं तो हल्द्वानी भी नहीं गया बहुत दिन से।
हम्म।
हाँ
अच्छा नारायण पाल जी, क्योंकि आपके पास वक्त कम है और चलते चलते मैं चाहूंगा कि सितारगंज की जनता इस वक्त आपको सुन रही है, क्या कहना चाहेंगे सितारगंज की जनता को?
देखो, मैं साधारण व्यक्ति, आपने देखा होगा मैंने कारोबार वारोबार सब छोड़ रखा है। मैं तो सम्मान की राजनीति करना चाहता हूँ।
हम्म
मेरी ज्यादा ख्वाहिश वाहिश थोड़ी है, मेरी ज्यादा ख्वाहिश भी नहीं है।
हम्म
और मेरे जीवन में मैं सबसे बड़ा काम मैंने दान आन ये वो इसी में लगा रहा मैं।
हम्म
और मैं राजनेताओं की तरह, मेरे जैसा तो 1% भी नेता नहीं होगा इस देश के अंदर। मैंने कुछ भी नहीं करता हूँ मैं।
हम्म
ईश्वरी कृपा से परिवार बहुत ज्यादा है। बस मैं तो जीवन में कुछ चीज मैंने खरीदी होंगी अपने बिजनेस के रूप में, तो वो फल फूल गई, अच्छी हो गई।
हम्म
मैं नहीं करता हूँ ये सब, ये घपले वपले जो करते हैं लोग, मुझे कोई शौक नहीं है इस बात का।
हम्म
और जनता का आशीर्वाद मिलेगा, अगर जनता का सहयोग मिलेगा तो हम तो चुनाव जीत जाएंगे। और जनता ने मुझे बहुत बहुत खराब समय में देखा है, जब कोई भी नहीं था तो हम थे।
हम्म
मैं जनता से आशीर्वाद मांगता हूँ और उन्हें हमेशा नमन करता हूँ।
हम्म
मैं अपना परिवार जैसा समझ के ये सोचता हूँ कि किसी भी काम आऊँ।
हम्म।
और आप किसी भी पूछ लें, किसी ने मुझसे अपेक्षा की तो मैं करता ही हूँ, क्योंकि मेरे अच्छे संबंध है लोगों से। मैं कहीं भी किसी से भी कुछ कहता हूँ तो कुछ भी हो जाता है। बस ईश्वर मेरी मदद करे, मैं तो जनता के साथ खड़ा हूँ।
एक और मैसेज आ गया, मैं आपको फ्री कर रहा हूं। मैसेज आया कि बहुगुणा जी को कैसे हराओगे नारायण पाल जी, ये बता दो।
मैं थोड़ी हराऊंगा, जनता हराएगी।
जनता हराएगी।
हाँ।
अच्छा, चलते चलते नारायण पाल जी, कांग्रेस के नेताओं को कोई संदेश देना चाहेंगे आप?
नहीं नहीं, कुछ संदेश नहीं देना है मैंने उनको। अब जो भी कैंडिडेट, जो कांग्रेस का कैंडिडेट लड़ रहा है, मैं कभी भी उनके बारे में भी कुछ नहीं बोलता हूँ और सौरभ के बारे में भी नहीं बोलता हूँ, इनके किसी के बारे में कुछ भी नहीं बोलता हूँ।
हरीश रावत को कुछ कहेंगे?
अपना काम करता हूँ मैं। मुझे नाराजगी तो उनसे है लोगों।
हरीश रावत जी को कुछ कहेंगे इस मंच के माध्यम से?
नहीं, मैं क्या कह सकता हूँ, मैंने कहा है मुझे इनके लिए किसी से कुछ नहीं कहना है।
अच्छा, प्रीतम सिंह कैसे नेता हैं?
अब मुझे पता नहीं कैसे नेता हैं, लेकिन अब कहना बेकार ही है, नहीं तो हम अगर बोलना शुरू कर दिया तो सब कर देंगे काम हम पूरा। लेकिन मैं पढ़ना नहीं चाहता ना इन चक्करों में, कौन कैसा नेता है कौन क्या है।
मैंने तो आज पहली बार देखा कि नारायण पाल जी सीधी बात नहीं कर रहे। वैसे तो हमेशा बेबाक तरीके से नारायण पाल को मैंने 9-10 सालों से देखा है, नारायण पाल जी को बिल्कुल सीधा सपाट बोलते हैं। आज पता नहीं क्यों पहेलियां बुझा रहे हैं आप।
हाँ, पहली पहली नहीं कर रहा हूँ मैं, बिल्कुल ही मेंटली बिल्कुल ही। अभी मेरी सुबह से बहुत सारी मीटिंग हुई है और अभी जहाँ मुझे उम्मीद नहीं थी बहुत ज्यादा वहाँ व्यापक समर्थन था। अब कुछ लोग पीआरटी ज्वाइन करेंगे, उसी में जा रहा हूँ मैं, आपसे बस रुक के बात कर रहा हूँ एक जगह। और बोलता तो मैं साफ साफ ही हूँ, लेकिन इस वक्त मेरे मन में ना ये बहुगुणा जी के लिए या रावत जी के लिए मेरे मन में जो भी है मैं कुछ कह नहीं रहा हूँ।
जी।
और पुरुषार्थी हूँ ना मैं।
आप भावुक हो रहे हैं,
हम वो दरिया हैं, हम वो दरिया हैं जो अपना हुनर जानते हैं, जहाँ चाहेंगे रास्ता बना लेंगे।
आप भावुक हो रहे हैं, लेकिन हर बार तो आपके साथ धोखा ही हुआ ना, आज भी भावुक हो रहे हैं आप।
ना भावुक वावुक नहीं हो रहा, भावुक नहीं हो रहा हूँ। और ऐसी कोई बात नहीं है, भावुक होने की बात नहीं। भावुक तो हमारे लोग हुए, बहुत परेशान हैं, बहुत ज्यादा परेशान।
मेहनत करता हूँ, करता रहूँ।
मेहनत करता हूँ।
चलिए जी, बोलिए नारायण पाल जी, आप कह रहे हो क्या उम्मीद करते हैं आप?
जी बताइए। मैं मेहनत करता हूँ, करता रहूंगा, क्या है। जी जी
चलिए नारायण पाल जी, आपने बताया नहीं प्रीतम सिंह आपको कैसे लगते हैं। आपने खैर वक्त दिया News World India के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका नारायण पाल जी, शुभकामनाएं आपको।
जी। धन्यवाद, धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ नारायण पाल, जिन्होंने बेबाक अंदाज से अपनी बात को रखा और उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि उनके साथ दगा हुआ, दगा किन्होंने किया, हरीश रावत को बकायदा उन्होंने सबूतों के साथ दिखाया, प्रभारी देवेंद्र यादव को भी दिखाया, लेकिन फिर भी उनके साथ बेवफाई हुई, उनका टिकट काट दिया गया। अब वो बीएसपी से चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव जीतने का दम भी भर रहे हैं। लेकिन सितारगंज का मुकाबला वाकई दिलचस्प होगा, यह भी तय है, क्योंकि नारायण पाल ने संकेत दे दिया है कि चाहे विजय बहुगुणा दम लगा ले, इस बार नहीं जीतने देंगे।
तो तमाम बागी जो इस वक्त सिरदर्द बने हुए हैं, लगातार इस मंच के माध्यम से उनकी बातें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.